नमस्कार मैं प्रांजली सिंग और आप देख रहे हैं नियूस ट्राइम नेशन और रब वक्त हो चला है अप राज जगत से जोड़ी कुछ बड़ी खबरों करें उत्रप्रदेश में समाजवदी पार्टी और कॉंग्रेस का गटबंदन तूट के आप सपा उत्रप्रदेश की सभी सीटों परचुनाओ लड़ेगी लखनव में समाजवदी पार्टी ने प्रत्याशियों की एक और लिस्च्वारी की है जिसमें कहराना से इकरा हसन और बंदायू से शिवपालियादों के नाब की घोश्रा की गई है लखनव में समाजवदी पार्टी के प्रदेश अध्यष राजसभाचनव में सपा को वोट करने के लिए जनसंता दल लोकतांतरिक के राष्ट्री अध्यष रगराज प्रताप सिंग और फ्राजवभया से मुलाकात की आपको बता दे कि जन संता दल लोकतांतरिक पार्टी के पास दो विधायक है कुंडा से रगुराज प्रताप सिंग और बिनो सरोज बाबा गंज प्रतापगर से विधायक है सुल्तांपुर में कोतवाली नगर के लश्मडपूर महले में रहने वाले रेटाइड डियाईजी ललित कुमार सिंग पर लाएंगी अपरात से जोड़ा मामरा दर्च किया गया है घर में रहकर काम करने वाली महिला के बच्चे के साथ पिछले काफी दोनों से लगाताय डियाईजी ललित कुमार दुश्कम कर रहे है सुल्तामपूर अमेटी समेट पूरे प्रदेश में 22 फरवरी से 9 मार्च तक यूपी बोल्ड के परिक्षाएं शुरू हो रही है इस बार बोल्ड परिक्षा में 55 लाग से जादा परिक्षा त्री परिक्षा देंगे जिनके लिए 8265 परिक्षा के इंद्र बनाए गए है सुल्तामपूर में MPML कोट में आयप पेसी के दोरान जुले के सभी कारिकरताओं ने राहुल गांधी का पोस्टर पैनल लगा कर जोरदार स्वागत किया सुल्तामपूर के कुरे भर्थाना में बदमाशों के होसले इसकदर बुलन थे कि प्लाइफ फैक्ट्री के मालिक पर घज़वाते समय फायर कर दिया CCTV फोटेज के सहारे पुलिजाज परताल में जुट गई है सुल्तामपूर में बल्दी राइथाना के टहर सा गाओं में हुए गोली कार्ड में रितिक सिंग घायल हो गई जुलासपतार पाचे घायल को एलाज डॉक्टर सुनिर पटेल की टीम ने टॉर्च की रोशनी में गया अमेरिठी के सभी थाना प्रभारियों ने अपने अपने इलाके वे बैंक शाकाई एटियम और ग्रहक सेवा केंद्रों की सुरक्षा व्यवस्था का जयजा लिया और आसपास खड़े व्यक्तियों से पूछ ताच की अमेरिठी के रायपूर फुलवारी बाईपास पर अग्याद वाहन की टककर से बाईक सवार युवक की मौत हो गई युवक बीती राद वेवाहिक कारकर्म से घरवापत जा रहा था मौके पर पहुझी पुलिस ने शौको कपजे मेली का पोस्ट मार्टम के ले भेज दिया है जौनपूर के थाना खेतास राय डोभी की भारती विद्यापीट के वार्ट नमबर पाच की रहने वाली अंजली सिंग ने थाना अध्यश खेतास राय पर गंभीर आरोप लगाते वे पुलिस सदिक्षक से नया की गुफाल लगाई है जौलान में उरई तहसील के कस्वा कोट्रा की रहने वाली गुडिया का हिस्सा उसके भायों ने बैमानी करके हडप लिया जिसकी शिकायत गुडिया ने उच अधिकारियों से की और लेकपाल पर गंभी आरोप लगाई श्वावस्ती में 62 वाहनी एससपी के जवानों ने 13 बोटा सागवान लकडी के साथ एक लकड कटे को गिरफतार किया है जो जंगल से अवैदरूप से सागवान काट कर तसकरी करता है हमीरपूर में अचानक मौसम बदलने से तेजबारिश के साथ ओला व्रस्टी भी हुई लगातार आधे घंटे से तेजबारिश और हवाओ के चलते इलाके में कई पेड उखड गए है लखेंबुखिरे में कॉलेज की फेरवल पार्टी के बाद नावालिक छात्रों ने गाड़ियों पर स्टेंट करते हुए रैली निकाली गाड़ी की छट पर हूटर बजवाते हुए लड़कों ने जम करिया तयाद्नियमों का अलंगन किया लखेंबुखिरे में तानाखिरी के जकसर मंदिर के पास देश राम गुमशुदा करन की लाश मिली मौगे पर पहुचे पुलिस ने शव को कबजर में लेक पोस्ट मार्टर प्ले भेज दिया है लखेंबुखिरे की कुम्भी चीनी मिल के डोंगे में गन्ने से लदी ट्रक्टर टॉली पलट गई जिस सिवा मौजूद लोकों में अफ्रात अफ्री मच गई लखेंबुखिरे में कोचिंग पढ़ाने को लेकर दो अध्यापकों में जम कर मार्पीट हो गई जिसका वीडियो तेजी से शोशनल मेडिया पर वारल हो रहा है और एया के दिविया पुर्थाने में नाबालिक छात्रा को 20 रुपे की लालश दे के 55 साल के इंसान ने अपनी हवस का शिकार बनाया और मौके से फरार हो गया पुलिस ने बलातकार का मुकदमा दर्शकर आरोपी को गृफतार करने के लिए टीम गठित कर दी है मेरेट में थानकोतवाली की रहने वाली ताहिर और अलाउद्दीन ने अपने पडोसी की दिवार में जानबूच कर इसी लगा कर उसका काम रुकवा दिया जिसकी शिकायत लेकर पेडित पुलिस अदिक्षक कारया ले पहुचा मेरेट के इंचोली थाना इलाके में प्रेमिका के घर प्रेमी जहर खा कर पौच जूसकी इलाज के दौरान अस्पताल में मौथ हो गई मेरट के थाना सदर बाजार के टैंक चोरा है पर इसकूटी से जा रहे यूवक को छोटा हाती ने टक कर मार दी जिसे घटना इसकल पर ही कंड़क्टर यूवक की दर्दाग मौध हो गई आपको हमारी खबरे कैसी लगी कमेंट शिक्षम में जरूर बताए अगर इन खबरों को आप फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके पेज को फॉलो करें इसके लावा अगर आप इन खबरों से यूट्यूब के जरिये जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर लाइक और शेयर करना ना भूलें